Hello Friends, आज हम 3DS Max में Particle के Timing and Quantity के बारे में चानेंगे इसके लिए सबसे पहले हम अपने Viewport से Grid को हटा रहे हैं हम G Press करके Grid हटा सकते हैं G हमारा Grid हटाने का shortcut होता है तो हम हर Viewport में जाकर G Press करेंगे और Grid हटा देंगे इसके बाद हम अपने Great Option में आएंगे Geometry में Particle System में आएंगे और हम यहां से Super Spray सेलेक्ट करते हैं और अपने Viewport में Left Click करके माउस को ड्राग करते हैं इससे हम जितना बड़ा Super Spray बनाना हैं उतना बड़ा Super Spray बना सकते हैं इसके बाद हम Alt W करके Perspective View को जूम कर लेंगे E Press करेंगे हम Particle को Rotate कर सकते हैं अब हम देखते हैं इसको Animate करके हम अपने Slider को Move करके देख सकते हैं यहां पर अपने Particle का Effect किस तरीके से Center से हमारे Particles जा रहे हैं अब हम अपने इसमें Changes करना चाहते हैं इसके Timing में इसकी Quantity में Change करना चाहते हैं तो हम इसके Modify में जाएंगे Modify में हम देख सकते हैं कि हमारे पास Option आता है Viewport Display का जिसमें हम देख सकते हैं कि हमारा Tix पर Dot लगा हुआ है It means हमारा Tix में Particle जा रहे हैं हम देख सकते हैं कि हमें Plus Plus दिखाई दे रहे हैं इसके बाद हम अगर इसे Dots कर दें तो हम अपने viewport में देख सकते हैं कि हमें dots में particle दिखाई दे रहे हैं ये इसके बाद हम नीचे देख सकते हैं mesh आ रहा है अगर mesh पे click करते हैं तो हम इसको mesh में देख सकते हैं हम देख सकते हैं purple color के हमें mesh दिखाई दे रहे हैं छोटे छोटे हम अपने viewport को और bright करके देख सकते हैं हम देख सकते हैं कि हमें यह purple color की छोटे-छोटे dots दिखाई दे रहे हैं हम इनकी quantity में change करना चाते हैं तो हम देख सकते हैं हम यह particle की यहाँ पर 10% आ रहा है अगर हम इसको 50% कर दें तो हमें यहाँ पर जादा particle दिखाई देंगे हम वापस से अपने viewport का color customize में जाकर change कर सकते हैं हम वापस से particle में text कर देते हैं तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर इसकी quantity भर गई है हम वापस इसको 10 कर देते हैं तो हम देख सकते हैं अपने viewport में, इसके बाद हम देख सकते हैं कि हमारे पास नीचे particle generation का option आ रहा है, हम इस पर click करते हैं, इसके बाद हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास particle के timing आ रहे हैं, जिसमें start frame आ रहा है, तो हम इसमें value दे देते हैं 20, और इसके बाद stop में value दे और आगे move करते हैं तो हम देख सकते हैं, 20 तक कोई particle नहीं है, और 20 पार्टिकल आने शुरू हो गया है। हम 60 तक जाते हैं और 60 के बाद हम Δेख सकते हैं कि पार्टिकल खतम हो गया है। अब हम particle को center में ली आते हैं, it means 20 के बाद कहीं पर भी किसी direction में, तो हम देख सकते हैं कि हमने आपर 40 पर ले आए हैं, इसके बाद हम वापस उपर आते हैं, तो उपर की तरफ हम देख सकते हैं कि particle formation आ रही है, जिसमें इसको 2 direction दीवी हैं spread करने की, तो first direction में हम इसको spread कर रहे हैं, और इसी तरीके से हम इसको दूसरी direction में भी spread कर रहे हैं, हम यहाँ से इसकी amount बढ़ा रहे हैं, 10 की जगह हम इसे 50 कर देते हैं, तो हम देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर काफी सारे particle दिखाए देंगे, हम spread की value अभी भी change कर सकते हैं, अपने according रख सकते हैं, इसी तरीके से हम उपर वाले spread में भी changes कर सकते हैं, अब हम वापस से नीच जाते हैं, हम अभी भी चाहें तो अपने start और end में changes कर सकते हैं, अब हम अपने animation को फिस से check करते हैं, हम 0 से जाकर वापस शुरू करते हैं 20 के बाद हम देख सकते हैं कि किस तरीके से अब हमारे पार्टिकल इसमें निकल रहे हैं और 60 के बाद ये end हो जाएंगे इसके बाद हम देख सकते हैं कि पार्टिकल कॉंटिटी में इसके use rate दिखा रखे हैं 10 हम इसको 50 अगर कर दें तो हम देख सकते हैं कि हर फ्रेम में हमारे पास अब 50 पार्टिकल दिखेंगे मतलब it means कि पार्टिकल की कॉंटिटी बहँ जाएगी हम और जादा बढ़ाना चाहें और बढ़ा सकते हैं हमने 100 कर दिया तो हम देख सकते कि पार्टिकल और 100 हो गए हमारे particle इतने portion में सिर्फ 100 आएंगे और अगर हम इसकी quantity बढ़ा दें it means हमने 300 कर दी तो अब 20 से लेकर 60 तक वो total 300 particles दिखाएगा हम और quantity बढ़ा दें it means अगर हमने 600 कर दी तो वो 20 से लेकर 60 तक हमारे 600 particles दिखाएगा इसी के साथ हम देख सकते हैं कि अगर हम 600 को 10 कर दे तो हम यह कि वो 20 से लेकर 60 तक सिर्फ 10 particles ही दिखाएगा हम count कर सकते हैं 3,4 मतला वो maximum 10 particles ही दिखा रहा है इस तरीके से हम total particles की value भी change कर सकते हैं अब हम use total और use rate में difference देखेंगे it means अगर हम use total को 100 कर दें इसी के बाद हम देख सकते हैं यहाँ पर कि यह use total को हमने 100 किया वा है हम 45 पर जाकर रुप जाते हैं और use rate पर click करते हैं तो हम देख सकते हैं कि use rate में और use total में कितना difference है इस तरीके से हम particle create कर सकते हैं उसकी timing और quantity मे changes कर सकते हैं थैंक यू